नमस्कार, BYJU'S IAS Hindi प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। आज हम लोग 10 दिसंबर 2021 के दैनिक क्विज की चर्चा करेंगे, जो कि आपके आगामी संघ लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टिकोण से लाभदायक सिद्ध हो सकता है। तो आइए पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो पहला प्रश्न है, शून्य काल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो यह प्रक्रिया के नियमों में इसका उल्लेख नहीं है। तो यह कथन एकदम सत्य है, क्योंकि संसद की प्रक्रिया पुस्तक के नियमों में इसका उल्लेख नहीं है। इस प्रकार यह एक अनौपचारिक विषय है जो संसद सदस्यों के लिए 10 दिन पहले बिना किसी नोटिस अवधि के मुद्दों को उठाने के लिए उपलब्ध है। और ऐसा इसलिए है क्योंकि आम तौर पर सार्वजनिक महत्व के मामले संसद में 10 दिनों तक इंतजार नहीं कर सकते। यही कारण है कि यह प्रक्रिया के नियमों में इसका उल्लेख नहीं है। तो पहला कथन क्या है? सत्य है। दूसरा है, यह बिना किसी पूर्व सूचना के मामलों को उठाने के लिए संसद के सदस्यों के लिए उपलब्ध एक अनौपचारिक साधन है। तो यह भी एकदम सत्य है कथन, जैसा कि हमने बताया इसमें कि यह अनौपचारिक विषय है जो संसद सदस्यों के द्वारा उठाया जाता है। तो यह दोनों कथन सत्य है। तीसरा है, इस अवधारणा को जापान से लिया गया है। यह कथन असत्य हो जाता है क्योंकि यह अवधारणा हमारे देश से ही शुरू हुई थी। खासकर यह उन्नीस सौ बासठ में यह विचार आया था, शून्यकाल उन्नीस सौ बासठ में संसद में पेश किया गया था। और यह वह समय है जब संसद सदस्य तत्काल सार्वजनिक महत्व का मुद्दा उठा सकते हैं। यदि कोई भी संसद सदस्य शून्यकाल के दौरान किसी भी मामले को उठाना चाहते हैं तो उन्हें सदन में बैठने के दिन वक्ता या अध्यक्ष को सुबह 10 बजे से पहले नोटिस देना होगा। तो समझ में आई बात? तो ये यहां से नहीं लिया गया है, तो केवल एक और दो सही है, अतः उत्तर क्या हो गया? बी सही हो गया। तो यह जो है द हिंदू में आई हुई खबर है। तो यह जो व्यवस्था है उन्नीस सौ बासठ में आई थी, यहाँ पर जीरो और इन लोकसभा, और यहाँ पर महत्वपूर्ण है क्या होता है शून्यकाल। तो शून्यकाल में कार्रवाई के दौरान सवाल ही पूछे जाते हैं और शून्यकाल भी प्रश्नकाल की तरह ही टाइम सेगमेंट है, यानी संसद अलग-अलग मुद्दों पर यहाँ पर चर्चा करते हैं और दोनों सदनों में इसका टाइम अलग-अलग है। यानी लोकसभा में तो कार्रवाई का पहला घंटा प्रश्नकाल होता है, उसी के बाद सीधे शून्यकाल शुरू होता है। वहीं राज्यसभा में शून्यकाल से सदन की कार्रवाई शुरू होती है और इसमें बाद में प्रश्नकाल होता है। अब बढ़ते हैं राज्य विधान परिषद के संदर्भ में, यानी यहां पर आप देखिए आ गया राज्य विधान परिषद। जैसे केंद्र में राज्यसभा उच्च सदन है, लोकसभा निम्न सदन है, उसी तरह से राज्यों में भी विधानसभा होता है और विधान परिषद। तो विधान परिषद क्या है? उच्च सदन है। तो उसी के संदर्भ में यह प्रश्न बन रहा है। तो राज्य विधान परिषद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा से गलत है? यह महत्वपूर्ण हो जाता है, गलत है।
तो दिया गया है पहला कथन कि भारतीय नागरिक जिसकी आयु कम से कम 25 वर्ष है वह विधान परिषद का सदस्य बन सकता है। तो यह कथन क्या गलत है? तो यह सीधे सीधे कह सकते हैं कि गलत है। क्यों? क्योंकि 30 वर्ष होना चाहिए। जैसे लोकसभा के लिए 25 वर्ष है, राज्यसभा के लिए 30 वर्ष, वही सेम विधानसभा और विधान परिषद में भी लागू होता है। परिषद के अध्यक्ष को राज्यपाल द्वारा नामित किया जाता है। यह भी कथन एकदम असत्य है, क्योंकि परिषद के सदस्यों के द्वारा सभापति को या अध्यक्ष को चुना जाता है। और तीसरा है, वर्तमान में भारत के 7 राज्यों में विधान परिषद है। यह भी कथन असत्य है, क्योंकि 6 राज्यों में है। तो यहां पर तीनों कथन असत्य हैं, अतः आंसर डी होगा। तो यहां पर द हिंदू में आई हुई खबर है, ये देख सकते हैं। तो लेजिस्लेटिव काउंसिल की चर्चा की गई है। तो महाराष्ट्र में चुनाव हो रहा है। तो भारत के विधान परिषद वाले जो राज्य हैं वह 6 राज्य हैं, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। तो यह राज्य विधान परिषद अनुच्छेद 169 में इसका, इसको बनाया भी जा सकता है और उत्साधन भी किया जा सकता है। तो 71 और इकहत्तर दो में विधान परिषद के गठन के बारे में बताया गया है। तो विधानसभा में उपस्थित सदस्यों के 2/3 बहुमत से पारित प्रस्ताव को कहां भेजा जाता है? संघीय संसद के पास। फिर वहां पर लोकसभा एवं राज्यसभा के साधारण बहुमत से प्रस्ताव पारित करने का कार्य किया जाता है और इसके बाद राष्ट्रपति के पास जाता है, तो उस राज्य में विधान परिषद का गठन हो जाता है, जैसा कि पश्चिम बंगाल में भी चर्चा में रहा है। तो इस तरह से राष्ट्रपति के हस्ताक्षर होते ही विधान परिषद के गठन को मंजूरी मिल जाती है। जैसे राज्यसभा कभी भंग नहीं होती है, स्थायी सदन होता है, परमानेंट हाउस होता है, उसी तरह से राज्य विधान परिषद भी एक स्थायी सदन है। इसका कार्यकाल 6 वर्ष का होता है और लेकिन विधान परिषद में प्रत्येक 2 साल बाद एक तिहाई सदस्यों का कार्यकाल खत्म हो जाता है। इसके बाद राज्यसभा की तरह ही विधान परिषद भी एक स्थायी सदन बन जाता है और इसको भंग नहीं किया जा सकता। और इसका जो आकार होता है तो विधानसभा में स्थित सदस्यों की कुल संख्या का एक तिहाई और कम से कम 40 सदस्य। पहले जम्मू कश्मीर में हुआ करता था, वहां 36 ही सदस्य थे, तो अपवाद था। हालांकि अब जम्मू कश्मीर एक केंद्र शासित प्रदेश बन चुका है, तो यह भी ध्यान रखेंगे। और विधान परिषद के लगभग एक तिहाई सदस्य विधानसभा के सदस्य के द्वारा चुने जाते हैं। वही एक तिहाई सदस्य नगर पालिकाओं, जिला बोर्डों, एक बटा बारह सदस्य का चुनाव वो व्यक्त करते हैं जो कम से कम 3 वर्षों तक राज्य के भीतर शैक्षिक संस्थानों में अध्यापन किया हो, यानी शिक्षक संघ का विधायक उसको कहते हैं। इसी तरह से एक बटा बारह जो है स्नातक स्तरीय जो विधायक होते हैं उनको चुना जाता है, बनाया जाता है। और इसी के साथ ही जो शेष बचे सदस्य साहित्य, विज्ञान, कला, सहकारिता आंदोलन, जैसे राज्यसभा में 12 सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत करता है, विज्ञान, कला, साहित्य और समाज सेवा, यहाँ पर एक और शब्द जुड़ गया है सहकारिता आंदोलन, तो उनके क्षेत्रों के लोगों को राज्यपाल चुनता है। अब बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन जल प्रदूषण के बिंदु स्रोत हैं? तो तेल शोधनशालाएं, कागज और लुगदी मिलें, कृषि अपवाह, वाहित मल उपचार संयंत्र। तो यह उपरोक्त चारों, अतः उत्तर क्या होगा? डी होगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं पीआईबी में आई हुई खबर है, हैवी मेटल्स इन रिवर्स, यानी भारी धातु नदियों में पाए जा रहे हैं। तो भारी धातु का उन तत्वों के रूप में परिभाषित किया जाता है जिनका परमाणु संख्या 20 से अधिक हो और परमाणु घनत्व 5 ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब से अधिक होता है और धातु के गुणों को प्रदर्शित करता है। तो भारी धातु के उदाहरणों में पारा, cadmium, arsenic, chromium, thallium, lead शामिल हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि देश में नदियां मुख्य रूप से शहरों, कस्बों से अशोधित, आंशिक रूप से उपचारित सीवेज और उनके संबंधित जल ग्रहण क्षेत्रों में औद्योगिक अपशिष्टों के निर्वहन के कारण प्रदूषित और दूषित हो रही हैं। तो इसमें जो प्रदूषण के गैर बिंदु स्रोत जैसे चट्टानों का कटाव, परिवहन, अवसादन, मिट्टी, कृषि अपवाह, खुले में शौच, ठोस अपशिष्ट डंपिंग स्थल से अपवाह आदि भी नदी के प्रदूषण में योगदान करते हैं। तो यहीं से आपको उत्तर मिल जाता है। राष्ट्रीय जल गुणवत्ता निगरानी कार्यक्रम के तहत 4294 निगरानी स्टेशनों के नेटवर्क के माध्यम से पूरे देश में केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड विभिन्न राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों में राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड समितियों के साथ मिलकर देश भर में नदियों और अन्य जल निकायों के पानी की गुणवत्ता की निगरानी कर रहा है। और नदियों में भारी धातु पाए गए जैसे आर्सेनिक है, मरकरी है, आयरन है, मैग्नीज, यह सब सांद्रता पाई गई है। तो इस तरह से नदियों की सफाई कायाकल्प कोई दो दिन का कार्य नहीं है, एक सतत गतिविधि है। तो इसमें लगातार सरकार प्रयासरत है और इसके तहत नदियों के संरक्षण के लिए यह मंत्रालय गंगा बेसिन जैसे मंत्र अलग से किया गया है, नमामि गंगे योजना है, इन सब को यहाँ पर दिया गया है। तो इस तरह से यह सारे पॉइंट्स इन्हें जरूर देखिएगा। अब बढ़ते हैं भुगतान बैंक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा से सही है। तो भुगतान बैंक डेबिट कार्ड जारी कर सकता है, क्रेडिट कार्ड नहीं। तो यह कथन एकदम सत्य है। उन्हें छोटे व्यवसायों को उधार देने का अधिकार दिया गया है, यह यह सही नहीं है। उन्हें सावधि जमा, मियादी जमा यानी एफडी स्वीकार करने की अनुमति भी नहीं है, यह एकदम सही है। तो एक और तीन सही है, अतः उत्तर क्या होगा?
बी होगा। तो यहां पर दिया गया है, द हिंदू में आई हुई खबर है, पेटीएम पेमेंट बैंक को मिला शेड्यूल पेमेंट बैंक का दर्जा। तो अब इसके बाद इसको क्या लाभ मिलेंगे, इन सारी बातों की चर्चा करेंगे। तो भारतीय रिजर्व बैंक ने डिजिटल भुगतान सेवा प्रदान करने वाली दिग्गज कंपनी पेटीएम को शेड्यूल बैंक का दर्जा दे दिया है और यह आरबीआई अधिनियम 1934 की दूसरी अनुसूची में इसे शामिल किया गया है। जनवरी 2017 में पेटीएम को अपना पेमेंट बैंक लॉन्च करने के लिए आरबीआई से मंजूरी मिली थी। अब इससे लाभ क्या होगा? तो पेटीएम बैंक अब सरकार और अन्य बड़े निगमों द्वारा जारी रिक्वेस्ट ऑफ प्रपोजल में भाग ले सकेगा। शेड्यूल बैंक का दर्जा मिलने के बाद अब पेटीएम बैंक निश्चित दर और परिवर्तनीय दर, रेपो, रिवर्स रेपो, सीमांत स्थायी सुविधा में भी भागीदारी कर सकेगा। इसके साथ ही बैंक अब सरकार द्वारा संचालित वित्तीय समावेशन योजनाओं में भागीदारी के लिए भी पात्र होगा। और शेड्यूल बैंक आरबीआई द्वारा बनाए गए नियमों का पालन करते हैं और ये आरबीआई से बैंक दर पर लोन प्राप्त कर सकते हैं और खुद ही क्लियरिंग हाउस सदस्यता भी प्राप्त कर लेते हैं। इसके अलावा शेड्यूल बैंकों को रिजर्व बैंक से दिन प्रतिदिन की बैंकिंग गतिविधियों के लिए पैसे उधार लेने की भी अनुमति है। और पेटीएम बैंक कई प्रकार की सर्विसेज मुहैया कराता है। यह Paytm wallet, Paytm FASTag, net banking, Paytm unified payment interface जैसी सेवाओं का प्रदान करती है। अब आइए संघ लोक सेवा आयोग में आए हुए प्रश्न की चर्चा कर लेते हैं। 2017 में आया हुआ है, निम्नलिखित उद्देश्यों में से कौन सा एक भारत के संविधान की उद्देशिका में शामिल या सन्निविष्ट नहीं है? तो विचार की स्वतंत्रता, आर्थिक स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, विश्वास की स्वतंत्रता। तो इसमें उत्तर होगा बी होगा। अब देखिए वो कैसे होगा। अगर आपको प्रस्तावना याद होगा तो बहुत आसानी से इसका उत्तर दे सकते हैं। वी द पीपल, हम भारत के लोग भारत को प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए इसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक या न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, देखिए तीनों मिल गए, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए। तो अब यहीं से यह मिल जाता है तो उत्तर क्या होगा? बी होगा। और दोस्तों प्रस्तावना संविधान यानी याद रखेंगे जब संविधान सभा का गठन किया गया था 9 दिसंबर 1946 को पहली बैठक हुई, फिर 11 दिसंबर 1946 को दूसरी बैठक हुई और 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव रखा और यही जो है 22 जनवरी 1947 को उद्देश्य प्रस्ताव को शामिल कर लिया यानी स्वीकार कर लिया गया संविधान सभा के द्वारा और यही प्रस्तावना का रूप लिया। और इसमें एक बार संशोधन हुआ है, कब? बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत 1976 में, जिसमें पंथ निरपेक्ष अखंडता और तीसरा शब्द क्या था? समाजवादी, यह तीन शब्द जोड़े गए थे। अब बढ़ते हैं आज के Fact of the Day में। मॉडल टेनेंसी एक्ट क्या है? तो यह भी पीआईबी में आई हुई खबर है। तो इसमें केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 2 जून 2021 को मॉडल टेनेंसी एक्ट को मंजूरी दी और इसे सभी राज्य केंद्र शासित प्रदेशों को 7 जून को एक नया कानून बनाकर मसौदा किराए में संशोधन के माध्यम से भविष्य के किराएदार के लिए अपनाने के लिए परिचालित किया गया था। और इसका उद्देश्य यही है कि कुशल और पारदर्शी तरीके से परिसर के किराए को विनियमित करके किराएदारों और जमींदारों दोनों के अधिकारों और हितों को संतुलित और संरक्षित करके किराए के आवास को बढ़ावा देना है। तो इस तरह से मॉडल काश्तकारी अधिनियम को अंतिम रूप देते समय सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से परामर्श किया गया था। एमटीए राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के शहरी और ग्रामीण दोनों क्षेत्रों में यह लागू है और महत्वपूर्ण यह हो जाता है कि भूमि और औपनिवेशीकरण राज्य के विषय हैं। तो इस तरह से 2021 में अब इससे क्या होगा, किराएदारों को भी लाभ होगा और मकान मालिकों को भी। तो दोनों तरीके से इस तरह से संतुलन स्थापित किया गया है। जैसे मुंबई और बेंगलोर जैसे शहरों में आप देखते थे कि 11-11 महीने की डिपॉजिट मनी जमा कराई जाती थी, अब यह 2 महीने की जमा कराई जाएगी, तो इससे किराएदारों को लाभ होगा। इसी तरह से मकान मालिकों के लिए भी राहत है। जैसे किराएदार किसी को भी ला करके अपने यहाँ टिका सकते थे, तो अब बिना मकान मालिक के अनुमति के वह किसी अन्य व्यक्ति को वहां पर नहीं रख सकता है और जब तक एग्रीमेंट हुआ है उसके बाद अगर वह रह रहा है तो उससे दुगना चार गुना वह वसूली कर सकता है। तो इस तरह के नियम कानून इसमें प्रावधान किए गए हैं। तो इस तरह से आज का अंक यहीं समाप्त करते हैं। आशा करता हूं कि आप लोगों को आज का वीडियो अच्छा लगा होगा और अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।